Welcome to drooling kitchen. आज हम बनाएँगे टू के जी Pineapple Cake. बेस के लिए मैंने आज प्रीमिक्स का यूज़ करा है। इसके लिए मैंने 400 ग्राम प्रीमिक्स का यूज़ करते हुए 10 इंची के टिन में इसे बेक करा है और ये हमारा स्पॉन्ज अच्छे से ठंडा हो गया। इसकी हम तीन लेयर्स निकालेंगे। सबसे पहले टॉप से एक पतली लेयर निकाल देंगे, जिससे कि हमारा केक असेंबल होने के बाद स्लिप नहीं होगा। तीनों लेयर्स हम इक्वल निकालेंगे, कोई बड़ी या छोटी नहीं होनी चाहिए। क्योंकि आज मेरा केक बड़े साइज का है तो मैं डायरेक्ट इसे केक बोर्ड पर ही असेंबल करूँगी, क्योंकि हो सकता है कि असेंबल करने के बाद जब हम इसे लिफ्ट करें तो हमारा केक टूट जाए, इसलिए हम रिस्क नहीं लेंगे। केक स्पॉन्ज को सबसे पहले हम सोक करेंगे, जिसके लिए कि मैंने नॉर्मल वाटर में 2 टेबल स्पून पाइनएप्पल क्रश का ऐड करा है। इससे क्या होगा कि हमारे बेस को भी एक पाइनएप्पल का फ्लेवर मिलेगा। इसके ऊपर लगाएँगे एक लेयर क्रीम की, जिसके लिए कि मैंने पाइपिंग बैग का यूज करा है। आप डायरेक्ट स्पैचुला से भी लगा सकते हैं, लेकिन मुझे इस तरह से इजी लगता है और इवन लेयर निकल कर आती है तो मैं इसलिए पाइपिंग बैग ही यूज करती हूँ। इसके ऊपर डालेंगे पाइनएप्पल चंक्स। ये कैंड पाइनएप्पल है, फ्रेश पाइनएप्पल का यूज मत करिएगा। इसके ऊपर लगाएँगे हम टॉप लेयर उल्टी करके और सबसे पहले हम साइड के गैप्स को फिल करेंगे, नहीं तो आपका केक डोम शेप का बनेगा। सेकेंड लेयर को भी हम इसी तरह से सोकिंग कर लेंगे और उसी तरह से सेम प्रोसेस करते हुए क्रीम लगाएँगे और इसके ऊपर जाएँगे हमारे पाइनएप्पल चंक्स। मुझे मेरे यहाँ पर इससे बड़ा केक बोर्ड नहीं मिला है। अगर आपको बड़ा केक बोर्ड मिले तो 10 इंची टिन के लिए आप 14 इंची का केक बोर्ड यूज करिएगा। और अगर आपको टॉल केक बनाना है तो इतने प्रीमिक्स के साथ आप इसे 8 इंची टिन में अगर बेक करेंगे तो आपका टॉल केक बन जाएगा। इसके ऊपर हम थर्ड लेयर लगाएँगे और सबसे पहले साइड्स के गैप फिल करेंगे ताकि हमारा डोम शेप नहीं बने, और थर्ड लेयर को भी इसी तरह से हम सोक कर लेंगे। अगर आप फ्रेशर हैं तो आप यहाँ पर सबसे पहले क्रम कोट करके इसे 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में छोड़ दीजिए। तो मुझे अभी इसकी जरूरत नहीं है तो मैं डायरेक्ट इस पर आ, क्रीम लगाऊँगी। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने टॉप लेयर पर क्रीम लगाई है। पाइपिंग बैग का ही यूज करते हुए मैं साइड्स पर भी क्रीम लगाऊँगी। इससे क्या होगा कि मेरा काम ईजी और जल्दी होगा। अभी हम एक स्क्रैपर की हेल्प से इसे फिनिशिंग देंगे। फिनिशिंग आप दो बार ही दोगे, ज्यादा बार इसे फिनिशिंग मत दीजिएगा। पहले साइड से, फिर ऊपर से, और फिर साइड से और फिर ऊपर से, बस। इससे ज्यादा अगर आप इसे बार बार फिनिशिंग देंगे तो आपकी क्रीम ड्राई हो जाएगी। फिनिशिंग देने के बाद मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्रीम का वर्क नहीं करूँगी, वो अच्छा नहीं लगता है, लेकिन थोड़ा सा तो हमें इसे डेकोरेट करना पड़ेगा। तो जिसके लिए कि मैंने यहाँ पर रोजेट नोजल ली है और पाइपिंग बैग की एक साइड पर मैंने एक ड्रॉप कलर का यूज करा, ज़्यादा कलर यूज नहीं करेंगे, और उसके साथ मैंने साइड्स पर रोजेट बना दिए। जहां पर साइड्स पर गैप्स थे वहां पर मैंने स्टार नोजल का यूज करते हुए स्टार्स बना दिए, तो ये गैप्स हमारे फिल हो गए। और इसके ऊपर थोड़े से स्प्रिंकल्स डाल देंगे और अंदर की साइड भी थोड़े से स्प्रिंकल्स डालेंगे। पूरा अंदर स्प्रिंकल नहीं डालूँगी क्योंकि हमें वहां पर नेम भी लिखना है।
और इसके ऊपर बर्थडे टैग लगाएँगे और ये हमारा Pineapple Cake टू के का रेडी है। और अगर आपको मेरे टिप्स अच्छी लगती हैं, कुछ हेल्प मिलती है तो मेरे पेज को प्लीज़ लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइएगा कि ये आपको टिप्स कैसी लगी। Thank you for watching.